दोस्तों अगर आप लोगों ने Shiba Inu coin के अंदर इन्वेस्ट करा हुआ है या आप करना चाहते हो या फिर आपने हाई पे बाय करा था, आपका डिप में यहाँ पे चल रहा है और आपका लॉस में चल रहा है पोर्टफोलियो के अंदर Shiba Inu, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अंत तक देखिएगा। यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी टू को लेके क्या एक्सपेक्टेशन है मेरी Shiba Inu को लेके, वो आपके साथ यहाँ पे मैं शेयर करूँगा। और आप लोगों को याद होगा Shiba Inu हमने, अगर आप चैनल में पहले से हो, कब बाय करा था Shiba Inu, उसे हमने लगभग फाइव एक्स प्रॉफिट लिया और हमारा जब टू एक्स ही हो गया था तभी हमने अपना वहाँ पर जो था, जो इन्वेस्टमेंट था वो वहाँ से निकाल लिया था। बाकी का जो हमारा प्रॉफिट प्रॉफिट है वो अभी यहाँ पे बचा हुआ है। जो मेरा पर्सनल यहाँ पे एक्सपीरियंस रहा है Shiba Inu के साथ, वो वो चीज़ है। अब यहाँ पे बात आती है कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लेके मेरी क्या एक्सपेक्टेशन है। तो पहली बात तो ये कि वन रुपीज़ मैं बिल्कुल नहीं सोच रहा हूँ ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर कि वन रुपीज़ जाएगा। जो लोग सोच रहे हैं मुझे लगता है कि वो थोड़ा ओवर एक्साइटेड है, क्योंकि इसकी अगर आप कितनी भी सप्लाई बर्न कर दो, जो भी चीज़ कर लो, एक बेसिक सी बहुत बात है कि जितने लोगों के पास भी Shiba Inu coin है वो लाखों में है, चाहे मेरे पास हो, आपके पास हो या जिसके पास भी आप देखोगे, हर किसी के पास आपको लाखों में Shiba Inu coin देखने को मिलेंगे। तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि सब लखपति बन जाए भाई। अगर आप सबको इतना प्रॉफिट हो जाएगा तो पैसा आएगा कहाँ से? तो ये एक बेसिक सी चीज़ है जो मेरे दिमाग में आती है, ये सोचते हुए जब भी मैं सोचता हूँ कि Shiba Inu एक रुपये जाएगा, ये चीज़ मेरे दिमाग में वहाँ पे आ जाती है। अब कोई इतनी बड़ी कंपनी है, अपना लॉस तो इतना करेगी नहीं कि भाई अपना पूरा ये लॉस कर ले, एक रुपये प्राइस ले जाए, इसको ज़बरदस्ती ले जाए। तो ये होना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू के अंदर तो बहुत मुश्किल है, बाकी पाँच साल में छः साल में कोई कुछ नहीं जानता क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन हाँ ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर ये बहुत मुश्किल लगता है, क्योंकि देखो बहुत कॉइन मीम कॉइन्स ऐसा है जो टॉप पे लगे हैं। हम बात करें अगर Shiba Inu से हटके हम बात करें सेफ मून की, जो डेड हो गए हैं बाद में, तो ये चीज़ को ध्यान में रखते हुए Shiba Inu के अंदर आप वो इन्वेस्टमेंट बिल्कुल ना करें जो आपकी यूज़फुल मनी है, यानी कि या फिर आप बड़ा इन्वेस्टमेंट ना करें, जैसे कि आपका टोटल इन्वेस्टमेंट ही टेन थाउजेंड है और आपने Shiba Inu के अंदर कर दिया, तो वो बहुत बड़ी गलती आपके लिए हो सकती है। अगर आपको लॉन्ग टर्म में लेके चलना है तो वहाँ पे पोर्टफोलियो के अंदर बिटकॉइन, इथीरियम और सोलाना ऐसे बड़ी क्रिप्टो करेंसीज को रखना ज़्यादा बेटर रहता है। रिटर्न भले ही थोड़ा कम होगा, लेकिन हाँ जो भी रिटर्न होगा उसमें रिकवरी के चांसेस भी आपके रहेंगे अगर डूब भी जाते हैं तो। लेकिन Shiba Inu अगर एक बार जैसे हम बात करें अगर और कॉइन्स के मुकाबले, तो Shiba Inu अगर डूबता है यहाँ से वैसे तो बहुत सारे फीचर्स के आ रहे हैं जहाँ पे लगता है कि नहीं जाएगा नीचे, लेकिन एक बार को अगर नीचे चले जाता है तो उसको रिकवरी करने में बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो इसलिए अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं Shiba Inu के अंदर तो वही करें जो आपकी एक्स्ट्रा मनी है, इस चीज़ का आप यहाँ पे ध्यान रखें। अब बात आती है कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू को लेके क्या एक्सपेक्टेशन यहाँ पे रह सकती है। सबसे बड़ी चीज़ आप जैसे कि जानते हो कि Shiba Inu को लेके यहाँ पे जो न्यूज़ आ रही है, Shiba Inu का डाओ यू यहाँ पे डॉगी डो डाओ या फिर आप डायो भी बोलते हैं कुछ लोग इसको, ये यहाँ पे अनाउंस करा है ऑफिशियली, आप देख सकते हो इनका जो ट्विटर हैंडल है वहाँ पे अनाउंस ये करा गया है कि ये बेसिकली लॉन्च होगा और इसका बीटा वर्जन यहाँ पे आ जाएगा जनवरी के अंदर ही, तीन जनवरी को I think date बताई उन्होंने लॉन्च करने की। ये बेसिकली है कि ये जो डाओ लिखा है इसकी फुल फॉर्म क्या है, डिसेंट्रलाइज एनानमस और ऑर्गेनाइजेशन, ये इसकी फुल फॉर्म है डाओ की। इसका मतलब बेसिकली यह है कि एक ऑर्गेनाइजेशन ऐसी होगी जहाँ पे जो भी इस पब्लिक है जो शिबा इनु के अंदर इन्वेस्ट करती है वो वोटिंग करके यहाँ पे चूज़ कर सकेंगे कि इसकी इनोवेशंस कैसे होगी, इसके जो यहाँ पे शिबा स्वैप के ऊपर जो कॉइन है वो किस कौन कौन से लिस्ट होंगे, कौन कौन से पेयर में लिस्ट होंगे, उसके लिए वोटिंग यहाँ पे वो कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा स्टेप लिया गया है जो शिबा इनु का एम हुआ था, आई थिंक वहाँ पर ये डिस्कशन हुआ होगा जिसको लेके ये स्टेप लिया गया है। बाकी शिबा इनु की लिस्टिंग अभी आप रिसेंटली देखोगे तो यहाँ पे हुई है, आ, उसके ऊपर आई थिंक मैं एक बार देख लेता हूँ, यहाँ पे कॉइन स्विच के ऊपर लिस्टिंग करा गया है शिबा इनु को। तो जैसे जैसे यहाँ पे शिबा इनु फेमस होते जा रहा है, जो भी एक्सचेंजेस जो रह गए हैं वहाँ वो भी इसको लिस्ट करने हैं। और साथ ही यहाँ पे रिस्क मीटर के साथ करा गया है, यानी कि यहाँ पे शिबा इनु के ऊपर पहले वार्निंग भी आएगी कि भैया ये ज़्यादा वॉलेटाइल कॉइन है तो इसके अंदर आप ज़्यादा इन्वेस्टमेंट ना करें। तो जो मैं चीज़ बोल रहा हूँ वही चीज़ यहाँ पे भी ध्यान में रखी गई है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना शिबा इनु के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हुए कि आपको कोई भी ऐसा पैसा इन्वेस्ट नहीं करना जो आपके लिए यूज़फुल हो। अब बात करें कि हमें बाय कहाँ पे करना है, तो मैं इसका चार्ट एक बार ओपन कर ले रहा हूँ आइनर के अंदर। करंटली आप देखो जिस प्राइस में ये ट्रेड कर रहा है, इसकी बाइंग लेवल 0.002417 के आसपास बनती है। उसके बाद 0.002297 के आसपास, ये दो लेवल्स रहेंगे जहाँ पे आप बाइंग देख सकते हो। और इसके जस्ट नीचे आप अपना स्टॉप लॉस ज़रूर ज़रूर लाना, क्योंकि अगर बिटकॉइन क्रैश करता है, वैसे तो बिटकॉइन काफ़ी वीक दिख रहा है, अगर यहाँ पे इकतालीस हज़ार डॉलर भी जाता है, जो मैं यहाँ पे मान रहा हूँ कि सब मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा, क्योंकि अगर चालीस हज़ार डॉलर के नीचे गया तो बियर मार्केट के अंदर एंट्री आप कर जाएंगे और वहाँ से भी रिकवरी में बहुत टाइम लगेगा। लेकिन अगर बिटकॉइन यहाँ पे बाई चांस इकतालीस हज़ार डॉलर तक भी जाता है तो मेरा मानना है कि शिबा इनु आपको यहाँ पे और ज़्यादा डंप करता हुआ देख सकता है, और जो कोई भी नहीं चाहेगा, तो इसलिए आपको स्टॉप लॉस ज़रूर यूज़ करना है अगर इसको आप बाय करने का सोचो। बाकी जो लोग बाय ही करना चाहते हैं शिबा इनु को, जिन लोगों को यहाँ पे मतलब अगर बढ़ेगा जब भी बाय कर लेंगे, तो वो उनसे कहूँगा भैया अभी ले लो, जब ये पंप कर रहा हो दस परसेंट बीस परसेंट तब आप मत लीजिएगा, क्योंकि प्रॉफिट देता है तब भी ये कॉइन ज़्यादा देता है। बिटकॉइन अगर पाँच परसेंट दस परसेंट पंप करता है तो ये बीस तीस परसेंट चालीस परसेंट तक पंप कर जाएगा। और अगर ये नीचे जाएगा, जैसे ही बिटकॉइन यहाँ पे नीचे जाएगा तो ये नीचे भी उसी हिसाब से यहाँ पे आएगा। बिटकॉइन पाँच दस परसेंट गिरेगा और शिबा इनु आपको तीस चालीस परसेंट तक गिरता हुआ दिख जाएगा। तो जितनी वॉलेटिलिटी है उतना ही प्रॉफिट यहाँ पे, जितना रिस्क है उतना ही ज़्यादा गेन्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। ये यहाँ पे क्लैरिटी मुझे आपको देनी थी। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे शिबा इनु से रिलेटेड सारी चीज़ें थोड़ी सी समझ में आई होंगी, क्यों वन रुपीज़ जाना मुश्किल है, क्यों मुझे ऐसा लगता है कि शिबा इनु के अंदर आपको एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट ही करना चाहिए, और भी बहुत सारी चीज़ें मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दी। मैं पर्सनली बताऊँ तो मेरा जो भी इन्वेस्टमेंट है शिबा इनु से मैंने वो निकाल लिया है, जो प्रॉफिट प्रॉफिट मेरा यहाँ पे बचा है। अगर आप भी प्रॉफिट में हो तो मैं आपको ये सजेशन दूंगा।
कि भैया अपना इन्वेस्टमेंट निकाल लो, डबल हो रहे हैं पैसे, तो आप सिर्फ अपना प्रॉफिट प्रॉफिट यहाँ पे रख सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बिटकॉइन की बात करें, बिटकॉइन का अपडेट पे चलें, करंटली हम बिटकॉइन का प्राइस देखें तो यहाँ पे ट्रेड कर रहा है forty seven thousand two hundred eighty three U S D T के आसपास, लगभग लगभग I N R के अंदर आप देख सकते हो कन्वर्ट करके अगर आप चाहो तो। और यहाँ पे जो एम ए का सपोर्ट है, एम ए का बेसिकली सपोर्ट था जो 200 डेली मूविंग एवरेज था हमारा, वो यहाँ पे अब रेजिस्टेंस का काम करेगा जो कि forty seven thousand eight hundred dollar से हमें देखने को मिलेगी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे बन गई, क्योंकि अभी तक ये जब तक इस एम ए के नीचे था, M A basically moving average जो होता है पिछले यहाँ पे हम बात करें 200 दिनों का, जब तक इसके प्राइस नीचे था तब तो माफ़ कीजिएगा ऊपर था, तब तक तो ये सपोर्ट का काम कर रहा था। यहाँ पे देखो प्राइस गिर रहा था, ऊपर उठाया, यहाँ पे प्राइस को ऊपर उठाया, यहाँ पे भी उठाया, लेकिन जैसे ही अब ये ऊपर आ गया तो ये रेजिस्टेंस का काम करना स्टार्ट यहाँ पे कर देता है। तो अब देखना यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट रहेगा, क्या मंडे तक इसके ऊपर क्रॉस कर सकता है यहाँ पे प्राइस, यहाँ क्या यहाँ पे 48,000 जा सकता है। अगर चला गया तो वो थोड़ी अच्छी पॉजिटिव चीज़ हो जाएगी। अगर मंडे तक नहीं जाता है, मंडे की मतलब वीकली क्लोजिंग भी आपको देखने को मिल जाती है इसी के नीचे, तो आप यहाँ पे अगला टारगेट सोच के रख लो कि 41,000 तक भी हमें बिटकॉइन आराम से आता हुआ दिख सकता है। और 40,000 डॉलर का लेवल नहीं टूटना चाहिए, बस आप इतना दिमाग रखो, वो लेवल टूटा तो बियर मार्केट हमें देखने को वहाँ पे मिल जाएगी। बाकी मैं डरा नहीं रहा हूँ आपको, मैं जो नेगेटिव चीज़ थी वो आपको दिखाई। मैं तो अभी भी पॉजिटिव हूँ और मेरा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे है, होल्ड करा हुआ है, क्योंकि मैं लॉन्ग टर्म लेके चलता हूँ। मैंने एक्स्ट्रा अमाउंट इन्वेस्ट करा, जो कहा जाता है कि भैया इन्वेस्टमेंट वही करो जो एक्स्ट्रा हो, और ट्रेडिंग कर रहे हो शॉर्ट टर्म प्रॉफिट लेना है तो आप स्टॉप लॉस के साथ करो, ताकि पाँच परसेंट छः परसेंट से ज़्यादा आपका लॉस ही ना हो, क्योंकि लॉस होता है पाँच छः परसेंट तो वो ट्रेडिंग में रिकवर हो जाता है, लेकिन अगर यहाँ पे बीस परसेंट तीस परसेंट लॉस में आ गया ट्रेडिंग के अंदर तो वो रिकवरी बहुत मुश्किल होती है। तो यही चीज़ें थी जो मुझे आपको समझानी थी। शॉर्ट टर्म वाले तो अपना करते रहें ट्रेड, लेकिन मैं अभी पर्सनली शॉर्ट टर्म में कोई ट्रेड नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि मार्केट इतनी ज़्यादा वॉल्यूम वाली नहीं है अभी। मैं वेट करूँगा यहाँ पे अभी बिटकॉइन का जब ऊपर जाएगा या फिर कहीं रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जैसे forty nine thousand six hundred dollar पे जाता है तो वहाँ से शॉर्ट करने का देखूँगा। अभी फ़िलहाल कोई ट्रेड यहाँ पे नहीं देख रहा हूँ, क्योंकि प्राइस यहाँ पे दबा हुआ है थोड़ा और नीचे की साइड मूव करने के ज़्यादा चांसेस बन रहे हैं। बाकी देखते हैं क्या चीज़ें रहती हैं। मंडे तक उम्मीद करूँगा कि एक रिकवरी हमें देखने को मिल जाए, क्योंकि मंडे को वॉल्यूम भी आती है मार्केट में थोड़ी, वही उम्मीद मैं यहाँ पे भी मार्केट से लगाए बैठा हूँ। ये न्यूज़ थी, ये सारी चीज़ें देखते हुए मैंने यहाँ पे बोला है। ऑन चेन डाटा भी देखा हुआ है, जहाँ पे बिटकॉइन का जो ट्रांसफ़र हो रहा था एक्सचेंजेस के ऊपर वो अभी थोड़ा कम हुआ है, तो वो एक हम पॉजिटिव वे में ले सकते हैं। और कम ही रहे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि अगर ज़्यादा बिटकॉइन आते हैं एक्सचेंजेस के ऊपर तो एक डर रहता है कि वो सेल अगर हो गए तो वहाँ पे मार्केट और क्रैश करेगी वेल्स के द्वारा अगर सेल कर दिए गए। तो ये कुछ अपडेट थी मार्केट की, उम्मीद करता हूँ वीडियो हेल्पफुल रही होगी।